Hey guys, Assalamualaikum, Welcome back to my channel, It's me, GMBB आज की जो वीडियो है, वो है मक्के के उपर, जो के मैं आपको दो बेस से बनाना से काऊँगी आपने का करना है, एक कप ले लेना है, उसमें आपने अच्छे तरीके से इसको जो है, वो मिक्स कर लेना है और इसके बाद आपने वान बाइफ फो टेबल स्पून जो है, वो आपने बेकिंग पाउडर आड़ कर लेना है बेकिंग पाउडर आड़ करने के बाद आपने इस पे टू टेबल स्पून जो है, वो भर के डालने है, आईल के, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ दो टेबल स्पून ओइल के डालने के बाद आपने फ्रेग्रेंस के लिए इसमें वनीला एसंस एड़ कर लेना है थोड़ा सा और वनीला एसंस डालने के बाद आपने इसको अच्छे तरीके से कर लेना है, मिक्स जब आप इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद ये चॉकलिटी फॉर्म में कनवर्ट हो जाएगा और फिर आपने इसके अंदर डाले हैं 4 टेबल स्पून जो है, मिल्क के जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, फॉर्टेबल स्पून मिल्क के इसमें एड़ हो रहे हैं और फॉर्टेबल स्पून मिल्क के एड़ करने के बाद आपने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है तो आपके पास इस तरह का एक मिक्सचिर तयार हो जाएगा चॉकलिटी मिक्सचिर और फिर आपको अपने माइक्रोवेव के अंदर रखके इसे दो मिनिट के लिए और पैसलेशे जो है वो बैक करना है इसके बाद आप देखेंगे आपका केक जए वो बिलकुल इसी तरह से आपको देखेगा और आपने टूतपिक मारके इसमें चेक कर लेнос है यह देखें यहां पर आप देख सकते हैं यह अच्छे तरीके से जो है वो बेक हो गया है उसके बाद चब अने इसको टेस्ट किया इट वोज रीली यमलिशियस बहुत ही मज़े का था और बहुत ही जादा साफ्ट था हम बनाएंगे अपना दूसरा मक्के जिसके सारे हो जाएंगे जो मैंने खाये थे इट वोज और रीली यमलिशियस बहुत ही मज़े के बहुत ही सॉफ्ट आप जरूर ट्राइक करें और मुझे नीचे कमेट सेक्शन में आप जरूर आके बताएगा कि आपके मकेक्स किस तरह से बने हैं तो इस वीडियो को जाद से जादा करें लाइक करें अलाफेज बाबाए